वेलकम बाक टो माय चानल दोस्तों आज हम बना रहे हैं क्रिस्पी अर्भी फ्राई की रेसिपी जो की बहुत ज़ादा सिंपल सी रेसिपी है उसके लिए यहाँ पर मैंने हाफ केजी बॉइल अर्भी ली है इसको मैं अच्छे से पील ओफ कर लूँगी इस तरह से मुझे इसकी स्किन को पील कर लेना है इसके जो बड़े वाले पीसेज हैं इसको मैं इस तरह से टू पीसेज में कट कर रही हूँ और जो छोटे वाले पीस हैं इसको हम उसी तरह से छोड़ देंगे तो दोस्तों यहाँ पर अर्बी को हाथ से इस तरह से हल्क असा फ्लाट कर लें ताकि हमारी अर्बी अच्छे से अंदर तक कुख हो जाए, काफी क्रिस्पी हो जाए अर्बी को मैं वापस से उसी बोल में ट्रांसफर कर रही हूँ इसका मसाला बना लेंगे तो यहाँ पर मैं एक बोल में ले रही हूँ और इसको हमें अच्छे से coat कर लेना है सभी अर्भी के उपर इस तरह से हमारी अर्भी अच्छे से coat हो गई है चलिए इसको fry कर लेते हैं तो यहाँ पर लेंगे कढ़ाई में oil यहाँ पर मैंने mustard oil का use करा है इसमें डालेंगे आदा चोटा चम्मच जवाइन आदा चोड़ा चम्मच जीरा एक चोथाई चम्मच हींग पाउडर और अभी इसमें हमारी अर्भी जिसको मैंने coat किया है वो डाल देंगे अर्भी में थोड़ी सी stickiness होती है इसलिए इसको हम इस तरह से अलग कर देंगे ताकि यह अच्छे से crispy हो जाए और इसको अभी एक साइड से इसी तरह से cook करने छोड़ देंगे थोड़ी दिर के बाद पलट कर देखेंगे तो हमारी अर्भी में थोड़ी थोड़ी crispy layer आना start हो गई है तो इसको हमें इसी तरह से उलट पलट कर दोनों तरफ से अच्छे से crisp होने तक सेख लेना है अब देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी golden layer आई है और हमारी अर्भी में जो stickiness थी वो भी अभी खतम हो गई है तो दोस्तों अर्भी को garnish कर लेते हैं धनिया से और finally हमारी क्रिस्पी अर्भी की recipe बनकर त्यार हो गई है अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को like करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें